हेलो, हेलो डियर कैसे हैं आप सब आता करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे अभी लगबक सुभा के सबाब पांच हो रहे हैं और आज है 18 जुलाई आप समझ सकते हैं पिछले महने यानी 18 जुन को इस टाइम में मैं कितनी दर्द में थी और अभी देखिए सबाब पांच हो रहा है बिल्कुल अंधेरा है प्लॉडी वेदर किया हुआ है हबा बहुत अच्छी चल रही है तो अभी मैं उठकर मस मुझे अचानक से याद आया कि आज तो 18 जुलाई है आज के दिन में कितनी कष्ट में थी सनिवार भी गुजरा तो मुझे ही याद आया था स सब डूट आप संब को वेरी गूड मॉर्निंग मैंने कलके वडियो में आप लोगों से वादा किया था कि कुछ मैं करूंगी मैं बस याद्यार फन बनाना चाहते हूं आप लोगों के साथ कोई देखे न देखे मैं अपना यादर पल रखना चाहती हूं और यहां पर देखाएंगे तब आप पांच हो रहा था उसके बाद फिर बाबु को ते लोगे रख करवाया देल लगाया पिडिंग करवाया इसमें मुझे छे सवाचे हो गया फिर बाबु को सब्सक्राइब करने तो यहां पर मॉर्निंग ती उबल रहा है आप लोग भी आ जाएए पीने और इधर जो प्लेट में देख रहा है जो मम्मे पाने की हुई थी इसमें चक्की बनाई थी तो थोड़ा सा बंबई मिठाए के तरह हो गया था घीचा घीचा सा तो मम्मे सब लोग चला आई गया तो मैं अकेला क्या करूंगी कितना खाऊंगी इसलिए इसको निकाला है कब इसको और पिगला कर थोड़ा अच्छा बनाऊंगी देखती हूं कब कर पाती हूं क्या क्या कर पाती हूं तो यहां पर मैंना आकर आ गए हूं किचन और अभी खाना बन गया है सुभा जो बाबू को मैंने नास्ता दिया था पनिर की सब्जी बनाए थे और उसे पूड़ी दिया था मैं तो पूड़ी पराठा नहीं खाती हूं तो मैंने रोटी बना कर रख लिया था और रोटी ब सोबाने नहीं लगाया था और यह पीन खजूर है जिसे की सरीर में खून बनता है आयरन की मात्रा पूरी होती है पीन खजूर से चुपाड़ा से चुकुंदर से यह सब चीज तो मैं खाती हूं लेकिन वही है कि मेरी बेटी को गैस हो जाता है तो सबसे पहले मैं खाना खाऊ के आफिस चले गए टाइम सेटिंग कभी होता है कभी नहीं होता है तो सबेरे ही मैं नहाल लेती साड़े 10-10 बजे के आसपास तो सारे बरतन को मैं यहां लगा कर फिर मैं यहां पर अपना खाना निकालूंगी तो रात की जो रोटियां पची है एक दो है बरबाद नहीं हो मेरी बेटी कर रही है तो रात का वी रोटी खराब नहीं हुआ है मैं अपना खाना ले लेती हूँ और इंडक्षन पर जमाइन पानी मैंने डाला हुआ है और यह चक्ति को देख रहे हो पीगला के नहीं पीगला आज कर पाती हूं यह नहीं तो बस मुझे डियर कुछ तो मैं समस्ति हूं कि बहुत सारे लोग अपने परिवार के लोग नहीं आयते लेकिन अब जो है जरूरी नहीं होता है कि आपके हर फंक्षन में लोग पहुंचेंगे ही अब तो देखते हैं बड़े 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 अब मैं खाना कना मेरा हो गया है खाना खाने के बाद कुछ ककपडर है आने के पहले बहुए मशल में डाल देती हूं। चलते रहता है और जो बाबू का कपड़ा होता है मेरा तेल लगाती हुँ थेल अर में पर कउमफ़र्ट दिना जरूरी होता है तो मैं रूम वाला लेत能ी भी वाइट वाला गाता है बैट वाला जो टम्स टतो पहले bunny इसमें डाल दिया तो और यह तेल लगाने वारा है तो एक कपड़ा मैंने सुचा क्या ड्राय करों इसको हाथ से निचोड़ दिया और सारे कपड़े को मैं बालकनी में डाल दूंगे जिससे की सूख जाए खाना खाने काद मैंने यही काम किया है और उसके बाद सारे कपड़े सूख जाएंगे तो लोग समय के saam के पहले ही बेटी का उठा लेति हुं भालकनी में नहीं रहने दें ता आ टो कि मैं वहीं भोल रहा थी कि अपने लोग आज कहल पहुंचते नहीं आया बड़े वियद्टी और नहीं अब कोई किसी को इतना समय नहीं है कि पल पल कदम कदम पर आपके यह दोड़के आए और अगर आप रिस्तेदारों के आसा में कि वह आएंगे तम मैं यह करोंगी यह सेलिब्रेशन तो फिर आप मुस्किने पड़ जाएंगे लोगों को उतनी फूर्सत नहीं है तिसलिए मैं अब आप लोगों के साथ शेयर ने कर पाई थी तो मैं मेरे पास उसमें वीडियो मिली नहीं रहा था लेकिन वीडियो मिल गया फिर अभी वीडियो मिला हुआ है तो मैं अपने से डेकोरेशन वगरा करती हूं अब शुला की आई हूं सो इनके लिए एक एक दिन रहा के होता है कि जैसे नहीं होता है कि सावन ला आएक तुरंत था निन मुझे लाएगी जैसे पेट पिर एक भी यह डंड़े में और आक एक घंटा लगा उसको शुला आने में और आखिरका उसकर में मैं वी सू रहे य तो बेटी को भी नाला के मैंने रेडी कर दिया है मेरा बेटा भी स्कूल से आया नहीं है तो देखती हूँ परिशानी क्या है कि इस मकान में अभी मैंने बात करी थे आप लोगों से मकान छोड़ना है मुझे लेकिन इन लोगों ने मना कर दिया बाव का जो छट्थी हुआ उसमें तो मैं उस वीडियो में आपको नहीं दिखा पाई कि किस तरह से वो लोग भी आये तो मेरी बेटी रोने लगी थे जब मैं वायस ओवर कर रहे थे फिर उसको मैंने चुप किया है फिर आए हूं वायस ओवर करने अब तो मेरे काम इसी तरह से होंगे तो उन लोगों ने बहुत रिक्वेश्ट क्या नहीं आप लोग नहीं जाए क्यों जाना चाहते हैं लेकि इतना साल से हम लोग रहा रहे हैं साथ साल से कुछ इन लोगों ने ने करवाया है मकान तो बहुत अच्छा है लेकिन अपडेट कोई बीचीज का एक छोटा सा या बड़ा सा कोई एप हो मुबाईलों कुछ भी हो सब चीज में अपडेट जरूरी होता है हर चीज में होना है लेकिन लोगों ने लोग इतना ध्यान नहीं देते हैं यह सब कारण ने चीटियां वगेरा दिवाल पर चड़ना कीड़े मकोड़े यह बहुत कारण है और कितना इसे लोग साफ करके रखेगा दूसरी बात है कि कवर्ड भी नहीं है इनके मकान में जो की समान रखने में चिपकाने का मैंने सोचा था बेड में दिवाल में लेकिन बिल्कुल यह डिसीजन गलत हुआ आगे मैं बताऊंगे आपको उसके बाद यहां पर मैं बैलून जल जल जिप लारी हूं और तब तक यहां पर मैंने बैलून डेडी किया ही था लगक बारा साड़े बारा हो ही मैंने इनसे ऑजरे लार बाबो इनसे बाव का ड्रेस मंग आयां मैंने बहुत और को अधाया लेकिन अधिह अनको रहना पड़ता और आप समझ सकते हैं कोई इंसान खानों बना करे मैं बना के जाए फिर ऑफिस में काम करें फिर नौब जे रात में लोटे और मैं लंबा चुड़ा लिष्ट थमा दो फर्माइस कर दूं तो कितना बुरा लगए तो बैलून के तरह लेते हैं और मैंने जूट बोलकर भी मंगवाया था इनको मैंने बताया भी नहीं था लेकिन इनके लि जाओंगी नहीं तो इसलिए बस तिर्फ बैलून का यह आडिया रखा कि सब कुछ इसका जिसे बेट सीट मैंने सोचा कि वह बेट सीट वाइट है तो इसका बेट रेड होना चाहिए इसका ड्रेस कॉम्बिनेशन रेड वाइट है तो मैंने भी रेड नाटी पहान ली अप कमेंट जरूर सेयर करिएगा इसी तरह दिन दुना रात चोगोना मेरी बेटी बढ़ती रहे आगे बढ़ती रहे इसी तरह से मैं तो मां हूँ बेटी का मुझे बहुत सौकता और मैं बहुत खुस हूं यहां पर मेरा बेटा आ गया इसकूल से और यह जो बेट सीट मैंने साब कर दिया और पता है इस इतना जो मैंने किया भागदौट सुबह से मैं करी रहे थी अभी मालिश करने के लिए नहीं आई थी तरीदा कि यहां चार फिर बेटा को खाना देने गई फिर मतलब भागदौड़ जो हुआ मेरी वह इस्तिती हो गई रात में मैं आपको बता इस वीडियों से मुझे ऐसास होा कि अभी मैं बहुत ज्यादा कम्जूर हूं ने तो मुझे लगता है आप पूरा देखती हो 15 दिन बाद अस्पताल जाओंगी तो देखती हो डॉक्टर क्या करते हैं तो मुझे जोती नहीं आइडिया दिया था क्या आप बाहर का भी ब्लॉगिंग क्या करें तो मैं कर सकते हूँ डियर लेकिन अभी तो बाहर ही जाना मेरा एक साल ते लगवा गब त तब सुस्क्र रहे जितना मेहनद भी किया यही रेखिए कितना खुबसूरत लग जा था दिवार में लगाया मैं इतना बार बार उखड जा रहा था चुना भी उखड के गिश्टर्बैंस आएगी और उसका निंद भी पूरा होना जरूरी है और बहुत तरह से दिमाग लगाया ऐसे करना है और लाच्ट तक आप देखिएगा कितने तरीखे से मैंने दिमाग लगाया यह जो पंका चलता था बार-बार से लोटे पुखड के गिड़ जाता था मतलब बहुत ज्यादा परिशाने का सामना करना पड़ा है मुझे इस वीडियो में बहुत ही ज्यादा और उसके बाद फिर मैंने सोचा कि मैंने क्यों इतना शुरू कर दिया पैर भी काफी दर्द हो रहा था फिर मैंने सोचा सारा फुला के मैं बेट पर यह ऐसे रख देती ह और मेरा बेटा देखिए पिछावन के अंदर ही बैलून दे रहा है क्योंकि हावा से उड़ रहा है अब इतना डेकोरेशन करने के बाद मन देख के भी बहुत अच्छा लग रहा था कि इतना अच्छा आ रहा है कम से कम यह पिक तो मेरे पास रहेगा यादगार पल एक बन से जाती हूं पंका चलाना नहीं होता है तो गिरता नहीं है इतना सुंदर से मतलब इतना अच्छा से चारो तरफ लगाया था फिर सिंगल सिंगल लगाना शुरू किया फिर सोचा कि हर्ट बना दू बेट पर और यहां पर लाकर अपने बेटी को रख दिया है देखिए मेर परिसान में पड़ गए थी लेकिन जो भी है यह मेरे लिए बहुत ही यादगार पल है कि मेरी बेटी आज एक मैने की हो गई और यह इसको निंदार यह जमाई कर रही है पंखा जो चलाया इसके लिए तो सारा बैलन तूट तूट के गिर रहा था पंखा बंद किया दिखि ट्यारा नहीं रोना फुरू कर दी तब कहीं जाके प्रकार से तो आप लोग बताईएगा कि मेरा यह प्लान यह सौक फेल हो गया फ्लाप हो गया यह कुछ भी यादगार पल मेरे लिए बना आप लोग बुजबर बताईएगा बाकि यह रोने लगी फिर मुझे कुछ भी अच्छा नहीं लगने लगा मैंने का नहीं बावा छोड़ देते हैं फिर इसको चुप कराया और यह सो गई फी सारे बैलून को इस तरह से मैंने कर दिया यह इतना भी शिंगल था सब को फोर-फोर में डिवाइड कर दिया और फिर मैंने बेटा को का तुम इसको बापूर करे रहे तो फिर डेकोरेशन कापी अच्छा होता है देखती हूं सब कुछ कब तक संबभ है बाकि यह बहुत यादगार पल मेरे लिए रहा फिर यह गोद में लेके बैठा फिर यह बोल रहा है क्या बिट्टू यह बढ़ियां से सेट नहीं हुई है इसको सेट कर दो मेरे बिटियार आने एकितम खुस हो गई फिटिंग अगरा करके इसका फिट भर गया तब फिर से मैंने सारे बैलोन को जोड़ा जोड़ा और धागे में इसको किया क्योंकि मेरे अच्छार पर बेटी थी मेरी बेटी हुई मैंने क्या क्या तो डियर आप लोग बताईए आप ल नहीं कर पाती हूं आप लोग जरूर कमेंट करके बताईएगा मेरी बीटिया कैसी है मुझे ये भी बताईएगा बेटी आराने को धेर सारा आशिरवाद और अपना प्यार दीजेगा बहुत मैनस से आप लोगों के लिए मैं वीडियो बनाती हूं और अभी सब कोई सो गय पंका वी चला दिया है बेटी खाना भी खाली है मेरी बेटी अब बस इसको चाय पीनी है क्योंकि इसको जम्हाई आ रही है तो आप लोग और अपना ध्यान रखेगा आप लोग स्वस्त रहेंगे ठीक रहेंगे तभी मेरी बेटी को आप लोग बढ़ियां से खुश होकर सब्सक्राइब विडियो लाइक करिए और अपना कमेंट जरूर सेयर करिएगा वो टोपी पहना आया था पहले पहली वाज़ा बना तो इसके लिए मैंने रेट का हेर बेंड भी मंगाया था लेकिन वो कि एर बेंड कपड़े का ही है ऐसा नहीं है कि प्लाश्टे को गिरा का है बहुत यह अच्छा है लेकिन मुझे लगा नहीं हो कि इसमें जो फ्लावर बना हुआ है वो थोड़ा सा हो सकता है चुबूब जाये तुमाने वो सब्सक्राइब पहना आया और बेटा को तो मैं काज प्लाव यह वाई देखिया मेरी बेटी कुछ चाहिए वाई जाय के लिए मेरी बेटी बेटी के लिए बनाने मैं भी चाहिए आप लोग भी जाय पीजिए अपना लिहान रखे उत्वाज रहे सुर्थ रहे तो बाइवाइड यह लव यू ओल्क में जबूर करिए मेरी बे